The locus of the center of a circle which cuts a given circle orthogonally and also touches a given straight line is. तो हमें क्या गिवन है क्वेश्चन में? हमें समझने की ज़रूरत है। हमें गिवन है क्वेश्चन में ये एक हमारे पास में एक लाइन है और हमारे पास में एक सर्कल है, ठीक है? एक सर्कल है, ये हमारे पास में सर्कल है। अब एक ऐसा सर्कल है हमारे पास में जो हमारी जो गिवन लाइन है ना, इसे orthogonally कट करता है और इसे इस तरीके से टच भी करता है, ठीक है? तो ये हमारे इस तरीके से सर्कल है। तो अब हमें बताना है कि जो इस सर्कल का सेंटर है उसके लोकस के बारे में, ठीक है? तो जैसे अगर मैं देखूं, लेट से मेरा जो सर्कल है, है ना, इसका सेंटर यहाँ पे है, है ना? तो ये सेंटर है, इसको टच कर रहा है, तो मीन्स अगर इस सेंटर से मैं इस पे परपेंडिकुलर ड्रॉ करूं तो ये परपेंडिकुलर क्या होगा, उस सर्कल की रेडियस स्मॉल आर के इक्वल होगा, ठीक है? अब हमें गिवन है ये orthogonally कट करते हैं, तो orthogonally कट करते हैं तो इससे एक इंपॉर्टेंट चीज हमें पता चल गई, ये एंगल भी 90 डिग्री होगा, दोनों कर्व एक दूसरे को परपेंडिकुलरली इंटरसेक्ट करते हैं, ये एंगल भी 90 डिग्री होगा, तो ये एंगल 90 डिग्री है। मीन्स अगर ये रेडियस आर के इक्वल है तो ये भी आर के इक्वल होगा, और लेट से ये मेरा जो हमें गिवन सर्कल है उसकी रेडियस आर वन है, उसका सेंटर है ये, ठीक है? अब हमारा सर्कल ये है इस तरीके से, है ना? अब ये एंगल अगर orthogonally कट कर रहा है तो हमारा जो डिजायर्ड सर्कल है उसका सेंटर अगर सी है और गिवन सर्कल का सेंटर सी वन है, तो सी सी वन इसकी डिस्टेंस हमेशा क्या रहेगी हमारे पास में, ये रहेगी small r square plus capital small r one square, ठीक है? अब ये जो हमारी रिक्वायर्ड लाइन है एल, इस एल से इसकी एक डिस्टेंस कितनी है, आर के इक्वल है, है ना? अब अब मैं इसका लोकस कैसे बता सकता हूँ, हमें एक कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए पहले, क्या? अब कि अगर हमारे पास में कोई parabola होता है, है ना, तो उस parabola की क्या कंडीशन होती है कि उस parabola की एक फोकस होती है, एक डायरेक्ट्रिक्स होती है। तो कोई भी पॉइंट जो parabola पे होता है उसकी फोकस से डिस्टेंस और उसकी डायरेक्ट्रिक्स से परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या होती है, सेम होती है। मीन्स अगर ये लेंथ एक्स है तो ये भी एक्स होगी, है ना। अब इस कॉन्सेप्ट को मैं यूज करने वाला हूँ यहाँ पे इस क्वेश्चन में, ठीक है, ध्यान से देखेंगे। हमें पता है कि अगर लेट से सर्कल की रेडियस आर है, है ना, तो हमारी जो सी सी वन की डिस्टेंस है वो क्या रहेगी, हमेशा small r square plus small r one square का स्क्वायर रूट रहेगी। अब मैं एक लाइन जो हमारी लाइन एल है उसके परपेंडिकुलर, उसके पैरेलल ड्रॉ करता हूँ मैं, ये मेरी उस लाइन पैरेलल, उसके पैरेलल ड्रॉ होगी, और ये लाइन मैं इस तरीके से ड्रॉ करता हूँ कि ये जो इन दोनों लाइन के जो बीच में डिस्टेंस है ये किसके इक्वल हो, ये इक्वल हो r square plus r one square minus r के इक्वल हो। अब अगेन अगर मैं देखूंगा ये पॉइंट अगर मेरा P था और ये पॉइंट अगर मेरा Q है तो हमें पता है कि ये दोनों लाइन पैरेलल हैं तो कोई भी लाइन जो हमें पता है इस लाइन के परपेंडिकुलर होगी, है ना, उसके लिए CP अगर R के इक्वल है तो CQ हमेशा क्या होगा, small r plus r square plus r one square minus r के इक्वल होगा। तो यहाँ से हमारी जो CQ की लेंथ आ जाएगी वो कितनी आ गई, वो आ गई small r square plus small r one square के इक्वल आ गई। तो अगेन अगर हम देखेंगे, सी सी क्यू एक लाइन है, जैसे एक लाइन थी एल, ये उसी के पैरेलल मैंने दूसरी लाइन ड्रॉ कर दी, तो सी क्यू और अगर मैं देखूँगा सी सी वन, तो सी सी वन भी क्या गया हमारे पास में, सी सी वन भी आ गई root of r square plus r one square. तो मीन्स हमारे पास में सेंटर सी एक ऐसा पॉइंट है जिसकी एक गिवन लाइन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस, परपेंडिकुलर क्यों, क्योंकि अगर लाइन एल के परपेंडिकुलर है तो इसके भी परपेंडिकुलर है, और एक पॉइंट सी वन से जो डिस्टेंस है वो इक्वल है। और अभी हमने parabola की प्रॉपर्टी देखी कि उसमें क्या होता है, जिस पॉइंट से डिस्टेंस सेम होती है वो क्या होता है, हमारा फोकस होता है, और जिस लाइन से हमारी क्या बोलते हैं डिस्टेंस सेम होती इक्वल होती है वो डायरेक्ट्रिक्स होती है। तो ये जो लाइन हो गई हमारी डायरेक्ट्रिक्स हो गई, सी वन हमारा फोकस हो गया, और पॉइंट सी किस पे लाई करता है हमारा, पॉइंट सी लाई करता है एक parabola पे। Correct answer is option C.